तो कैसे होगा तीन घंटे में अकाउंटेंसी का पेपर कंप्लीट? किस तरीके से हम लोग टाइम को मैनेज करें? इस टाइम पे हर ट्वेल्थ क्लास का बच्चा जो अकाउंटेंसी का पेपर देने जा रहा है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को, वो इसी बात से परेशान है कि तैयारी तो बहुत बढ़िया चल रही है, लेकिन उस तैयारी के साथ एक टेंशन उसके दिमाग में बिल्कुल है कि किस तरीके से हम इस टाइम को मैनेज करें, किस तरीके से हम अपने पेपर को टाइम पे कंप्लीट भी कर लें और लास्ट में एक बढ़िया सा रिवीजन भी कर लें। तो चलो बच्चों, आपकी इसी समस्या को सॉल्व करने के लिए मैं आपको देने वाली हूँ कुछ टिप्स। अगर आप उसे फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपका पेपर टाइम पे कंप्लीट होगा। तो welcome to the channel students. तो चलिए अब हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं कि किस तरीके से हमें तेईस तारीख को TIME MANAGEMENT करना है। तो चलो बच्चों, देखो सबसे पहले आप ये समझो कि आपका पेपर कैसे आने वाला है, ठीक है। I know आप सभी लोगों को सब कुछ पता है, बट स्टिल एक बार सुन लेने में कोई बुराई नहीं है। तो बच्चों आपको पेपर में यहाँ पर बेसिकली दो ही पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। मैंने यहाँ पे पार्ट सी भी लिखा है, बट ये कोई अलग पार्ट नहीं है। जो पार्ट बी है वो ही आपके टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, मींस चॉइस के साथ ये पार्ट आता है। देखो आपको पता है कि जो पार्ट ए है वो तो आपकी पार्टनरशिप और कंपनी के ऊपर बेस्ड होता है। पार्ट बी आपका होता है analysis of financial statement, but उसी के साथ साथ आपको कंप्यूटराइज अकाउंटिंग इसमें देखने को मिलेगी। तो कई बार क्या होता है कि बच्चा जल्दबाजी में होता है, थोड़ी टेंशन में होता है, प्रेशर में होता है, उसने नहीं देखा होता, हो सकता है कोई बच्चा ऐसा हो जो सैम्पल पेपर भी नहीं देख कर आया है, तो उसे नहीं पता कि यार ये तीसरी चीज क्या है, ये कंप्यूटराइज अकाउंटिंग हमने पूरे साल नहीं देखी, ये चीज क्या है। तो घबराना नहीं है, ये कंप्यूटराइज अकाउंटिंग आपको नहीं करनी है। हाँ, जिन लोगों ने कंप्यूटराइज अकाउंटिंग ऑप्ट किया है एज पार्ट बी, वो कंप्यूटराइज अकाउंटिंग ही करेंगे, बट जिन बच्चों ने analysis of financial statement opt किया है वो पार्ट बी में इसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो घबराना नहीं है, इन दोनों में चॉइस होती है, analysis of financial statement and computerise accounting, इन दोनों में से आपको कोई भी एक करना है, ठीक है। पहली चीज तो ये आपको जो समझनी थी। दूसरी बात, ये जो आपका पार्ट ए है, आप सभी को पता है कि ये जिसके अंदर आप पार्टनरशिप और कंपनी को कवर करते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे वो छब्बीस क्वेश्चंस होंगे, जिसमें सोलह एमसीक्यूज आपको मिलेंगे देखने को और तीन नंबर के चार क्वेश्चंस होंगे आपके पास इसके अंदर, और चार नंबर के दो क्वेश्चन और छह नंबर के चार क्वेश्चन।
अब अगर आप देखो तो बहुत ही मेजर पोर्शन आपको पार्ट ए में ही मिलने वाला है। तो यार किस तरीके से अगर मुझे ये पता चल जाए ना चार क्वेश्चन कौन से आने वाले हैं छह नंबर के, और मैं उन्हें ही प्रैक्टिस कर लूं तो पास होने का रास्ता तो खुल गया भाई। चौबीस नंबर यही है और ऐसा तो है नहीं कि इनमें से हम कुछ करके नहीं आ पाएंगे, तो सत्ताईस नंबर तो पार्ट ए में से बहुत आसानी से बन जाएंगे अगर इन चार क्वेश्चन का खुलासा हो जाए तो। इन चार क्वेश्चन का खुलासा भी मैं करूंगी कि चार क्वेश्चन कौन से आएंगे, किस चैप्टर में से आएंगे, किस तरीके का क्वेश्चन होगा। आपको अगली वीडियो इसी के ऊपर मिलने वाली है आज ही, जिसमें मैं ये आपको बताऊंगी कि आपको कौन कौन से क्वेश्चन कितने कितने मार्क्स के लिए प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो वो भी हम लोग करने वाले हैं। अब बारी आती है कि करना क्या है। देखो बेटा, ये जो पार्ट ए है, क्योंकि ये एक बहुत मेजर पोर्शन है हमारे पूरे अकाउंटेंसी के पेपर का, आपका कंप्लीट होगा भाई दो घंटे में। मेरे अकॉर्डिंग अगर आप सुनेंगे तो दो घंटे में कन्वर्ट होगा, तो ये दो घंटे में आपका कंप्लीट होने वाला है। कैसे? देखो बच्चा, जितने भी मार्क्स का क्वेश्चन होता है आप उसे टू से मल्टीप्लाई करो और आपका TIME MANAGEMENT हो जाएगा। अब आप कहोगे कि हाँ मैडम ऐसा तो है, लेकिन हर एक मिनट में हम घड़ी देख नहीं सकते, तो आपको हर एक मिनट में घड़ी नहीं देखनी है। देखो मैंने आपको कहा कि एक नंबर का जैसे क्वेश्चन है तो एक क्वेश्चन को करने में दो मिनट लग रहे हैं, तो टोटल अगर पार्ट ए में आपको सिक्सटीन क्वेश्चंस करने हैं तो आपको बत्तीस मिनट लगने चाहिए। इतना तो हम देख सकते हैं कि यार हमने अपना पेपर साढ़े दस बजे स्टार्ट किया और हमारा जो ये फर्स्ट पोर्शन है जो एम सी क्यू का है तो वो कितने बजे तक खत्म हो जाना चाहिए, ग्यारह बजकर दो मिनट तक। पांच मिनट में भी खत्म हुआ तो कोई डरने वाली बात नहीं है, हमने एक पोर्शन को इतना टाइम दिया है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपका टाइम दूसरे सेक्शन में से बचेगा, ठीक। उसके बाद जो दूसरा आप सेक्शन अगर मैं बोलूँ तो इसमें अटेम्प्ट करोगे, जैसे थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हो तो थ्री मार्क्स का क्वेश्चन का मतलब है एक क्वेश्चन को छह मिनट देने आपने, ठीक है। अब छह मिनट का मतलब हो गया कि आप तीन नंबर वाले क्वेश्चन को आपने चौबीस मिनट में कंप्लीट करना है। चौबीस मिनट में आपका जो थ्री मार्क्स वाला सेक्शन है पार्ट ए के अंदर वो कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक। उसके बाद चार नंबर वाले क्वेश्चन आपने उठाए, वो दो करने आपको, तो चार नंबर चार नंबर के क्वेश्चन का मतलब क्या हो गया, आठ मिनट में आपका एक क्वेश्चन हो जाना चाहिए। इसका मतलब चार नंबर के क्वेश्चन के लिए आपको सोलह मिनट मिले करने के लिए। इसी तरीके से छह नंबर का क्वेश्चन बारह मिनट में होना चाहिए। बड़ा क्वेश्चन होता है, टाइम लग जाता है। अब मैं कह रही हूँ बारह मिनट, तो ऐसा नहीं है कि देखो एक क्वेश्चन बारह मिनट में ही होगा। हो सकता है उस एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को, जैसे प्रोराटा का कोई क्वेश्चन फंस गया, लंबा चौड़ा सा प्रीमियम प्रीमियम सब आ गया उसके अंदर, तो ऐसा हो सकता है कि आपको बारह मिनट की जगह पे पंद्रह मिनट लग जाए, बीस मिनट लग जाए, तो उसकी वजह से आपको जो आगे का टाइम होगा वो ज्यादा होगा। लेकिन हर छह नंबर का क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो पंद्रह से बीस मिनट लेगा। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है जो बारह मिनट की जगह पर आठ या दस मिनट में आपका सॉल्व हो जाए, क्योंकि देखो ये बैलेंस करके देते हैं क्वेश्चंस। ऐसे नहीं होंगे कि चारों के चारों क्वेश्चंस आपके ऐसे होंगे जिनको करने में आपको बहुत टाइम लग रहा होगा, ठीक है। तो आप सेक्शन वाइज देख के चलो कि यार छह नंबर के क्वेश्चन मुझे अड़तालीस मिनट्स में कंप्लीट करने हैं, ठीक है। अब उसमें किसी में बारह मिनट से ज्यादा लग सकते हैं, किसी में बारह मिनट से कम भी लग सकते हैं। तो इस तरीके से एक सौ बीस मिनट यानी कि दो घंटे के अंदर अंदर आपका पार्ट ए खत्म हो जाना चाहिए। यानी कि जैसे आपके घड़ी में दो घंटे कंप्लीट हुए, बेल भी लगती है स्कूल्स में, तो आपको दिख रहा है कि आप दो घंटे कंप्लीट हो गए, इसका मतलब पार्ट ए का टाइम कंप्लीट हो चुका है। फटाफट से पार्ट बी स्टार्ट करना ही करना है। अब ऐसा नहीं कि आप कर रहे थे, आपने देखा कि यार दो घंटे कंप्लीट हो गए, आपने पार्ट ए छोड़ दिया, करो उसे कंप्लीट, लेकिन थोड़ा अपनी स्पीड पे थोड़ा फोकस करना शुरू कर दो, या स्पीड बढ़ानी है हमें, ठीक है। उसके बाद अब पार्ट बी पर मैं आती हूँ, तो पार्ट बी में आपको सिर्फ आठ ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि ऑलरेडी छब्बीस क्वेश्चन आप यहाँ कर चुके होगे। भाई आपने बहुत कुछ कर लिया है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर छब्बीस क्वेश्चन आप कर चुके हैं, अब आपको आठ क्वेश्चन और करने हैं। और ये तो भाई देखो छब्बीस क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे कर चुके हो। छब्बीस क्वेश्चन का मतलब है छत्तीस प्लस चौबीस, भाई साठ मार्क्स का आप पेपर अटेम्प्ट कर चुके हो। अस्सी में से साठ नंबर का पेपर आपने अटेम्प्ट कर लिया है, ठीक है। अब बारी आती है अगले बीस नंबर की। तो बीस नंबर के लिए हमने आपको दिए पूरे चालीस मिनट, ठीक है। अब कैसे, यहाँ पर भी वही सेम चीज भाई, एक नंबर का क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन करने हैं, आठ मिनट लगने चाहिए। तीन नंबर के दो क्वेश्चन करने हैं, बारह मिनट लगने चाहिए। चार नंबर के एक क्वेश्चन करना है, आठ मिनट लगना चाहिए। छह नंबर का भी आपको यहाँ पे एक ही क्वेश्चन करना है तो बारह मिनट लगने चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप देखो तो एक सौ साठ मिनट में आपका पेपर कंप्लीट हो जाना चाहिए। एक सौ साठ मिनट यानी कि एक दस पे आपका पेपर कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। अब आप कहोगे कि मैडम ये तो सिर्फ कहने की बातें हैं, जब आप बैठ के पेपर देते हैं ना तो एक अलग ही माहौल होता है, एक अलग ही स्ट्रेस होता है, एक अलग ही नर्वसनेस होती है, कुछ क्वेश्चन अटकते हैं। जरूरी थोड़ी है कि हम जिस फ्लो में क्वेश्चन करते जा रहे हैं क्वेश्चन सॉल्व भी हो रहा होगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखो बच्चों, पहली बात तो ये कि जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा आपको फिफ्टीन मिनट्स रीडिंग के मिलते हैं, ठीक है। अपना टाइम बिल्कुल भी आपको बर्बाद नहीं करना उस पूरे पेपर को उस पंद्रह मिनट में पढ़ने के लिए। आपको पेपर नहीं पढ़ना स्टार्टिंग के फिफ्टीन मिनट्स में, आपको पेपर को सॉल्व करना है स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट में। कौन से क्वेश्चन? एमसीक्यूज। आपको एमसीक्यूज सॉल्व करना है, पेपर में लिखना अलाउड नहीं होता है। पेंसिल ली, आपको ऑप्शन जो करेक्ट लिखा है आपने थोड़े से माइंड में कैलकुलेशन करी, जिस क्वेश्चन की आप माइंड में कैलकुलेशन कर सकते हो करो, और हल्का सा डॉट लगा दो ऑप्शन के सामने। देखो डॉट लगाने में कोई बुराई नहीं, बहुत हल्का सा डॉट जो सिर्फ आपको समझ में आ रहा हो कि हाँ इसका आंसर ये है। थोड़ी बहुत अगर आप कैलकुलेशन कर भी रहे हो तो उसको हैंड टू हैंड रब करके अपने बस ऑप्शन पे आप लोग डॉट लगा लीजिए, ठीक है। इतना काम आप कर सकते हैं। अगर आपने शुरुआत के पंद्रह मिनट में सात क्वेश्चन आठ क्वेश्चन भी कर लिए, भाई अगर मैं दो मिनट वाला क्राइटेरिया अप्लाई करूं तो सेवन क्वेश्चन आपके आज हो जाने चाहिए। स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट में अगर आपने सात क्वेश्चन भी कर लिए होंगे तो आपने यहां से अपने पंद्रह मिनट बचा लिए, यहां से आपका टाइम सेव हो चुका है। तो वो टाइम आपका उन क्वेश्चंस में जा सकता है जो आपके बड़े क्वेश्चंस हैं, जो अटक रहे हैं, ठीक है ना। और अगर आप इस तरीके से करते हुए चलोगे तो एक सौ साठ मिनट में अगर आपका पेपर कंप्लीट हो रहा है तो उसके बाद भी आपके बीस मिनट बच रहे हैं। अब उस बीस मिनट में अगर आपका पेपर कंप्लीट हो चुका है तो आप उसको एक बार चेक कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। या फिर कई बार होता है ना कि कुछ क्वेश्चन हमारे छूट गए होते हैं जो हमने बाद के लिए छोड़ दिए होते हैं, नहीं समझ में आ रहे, थोड़ा कुछ ज्यादा दिमाग लग रहा है, तो उस बीस मिनट में आप वो भी कर सकते हो, ठीक है।
और जैसे कि मैंने आपको TIME management का जो खेल बताया है, अब जैसे कि आप थ्री मार्क्स का कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो या सिक्स मार्क्स का कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, आपको दिख रहा है कि आपको बारह मिनट हो चुके हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए और आप फंस रहे हो उस क्वेश्चन में। ऐसा नहीं कि आपको आता है वो क्वेश्चन, आपको आ रहा है लेकिन कुछ दिक्कत कर रहा है, आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा टाइम ले रहा है, इसके अंदर थोड़ा सा मुझे टाइम देने की जरूरत है, बट उसके चक्कर में आपके दूसरे क्वेश्चन छूट रहे हैं, तो फिलहाल उसको वहीं स्टॉप कर देना, पहले आगे के क्वेश्चन कर लीजिएगा। उसके बाद जब आपका पेपर हो जाए, जब वो बीस मिनट आपके पास बच रहे हैं, और हो सकता है यहाँ से भी आपके पास टाइम बचे, जब आपको दिख गया कि आपका पार्ट ए हो गया है, दो घंटे से पहले ही हो गया, अगर आपको ऐसा लग रहा है, तो आप तब उस क्वेश्चन को देख लो। वो अटेम्प्ट कैसे करना होता है ना बच्चे, वो भी बहुत बड़ी चीज है। कई बार बच्चे होते हैं उनको पूरा पेपर आता है लेकिन वो स्पीड मेंटेन नहीं कर पाते, TIME management नहीं कर पाते, तो वो पेपर छूट जाता है। तो ये इसीलिए होता है क्योंकि आप पहले जब प्रैक्टिस कर रहे होते हो ना घर में, आप टाइम के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस नहीं करते। तो हमेशा जब भी आप घर में भी प्रैक्टिस करें ना, तो टाइम के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करें। तो अभी भी जो आपकी प्रैक्टिस चल रही है तो आप टाइम के अकॉर्डिंग करो। अगर आप सैम्पल पेपर सॉल्व कर रहे हो तो आप टाइम के अकॉर्डिंग करो, ठीक है बच्चे। तो इस तरीके से मैंने आप लोगों को ये कंप्लीट TIME management बता दिया है कि किस तरीके से आप अपने टाइम को मैनेज करेंगे, ठीक है ना। तो अभी अगली वीडियो आपको मिलने वाली है आज ही, जो कि होगी कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके, थ्री मार्क्स के लिए कौन से टॉपिक प्रिपेयर करने हैं, फोर मार्क्स के लिए कौन से करने हैं और सिक्स मार्क्स के लिए कौन से टॉपिक हमें प्रिपेयर करने हैं। टिल then take care, तैयारी करते रहिए, बाय बाय।